अगर आपके पास redmi note 12 है, 12 pro है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप back tap to take screenshot, यानी कि ये जो स्क्रीन पे बैक साइड है ना, यहाँ पे आप double tap करेंगे तो screenshot आ जाता है। जैसे कि देख सकते हैं मैंने double tap किया, screenshot आ गया। ये कैसे आप सेट कर सकते हैं, तो यहाँ पे जाएंगे आप सेटिंग पे और यहाँ पे स्क्रॉल करके एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको गेस्चर शॉर्टकट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे Back tap का ऑप्शन है, Back tap पे क्लिक करेंगे। जैसे आईफोन वगैरह के लोगों में भी अगर आप लोगों पे Back tap करते हैं ना, तो वहाँ पे भी कुछ ना कुछ फंक्शन ज़रूर होता है। तो double back tap पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, तो नॉर्मली ये टेक screenshot पे सिलेक्टेड रहता है और कंट्रोल सेंटर भी आप इसे खोल सकते हैं, नोटिफिकेशन शेड या Google assistant, launch camera, calculator, ये सारे फंक्शन का आप यूज़ कर सकते हैं double tap करके। तो मैंने screenshot पे सिलेक्टेड कर रखा है ऑलरेडी। और यहाँ पे ट्रिपल Back tap, अगर तीन बार आप टैप करते हैं स्क्रीन पे तो क्या होना चाहिए, calculator, silent mode, get issue related logs और यहाँ पे टॉक बैक नन। तो यहाँ पे ट्रिपल करने से क्या होता है, लॉन्च कैमरा, तो यहाँ पे ठीक है। तो ये आप चेंज कर लीजिएगा अपने अकॉर्डिंग। तो अब हम टेस्ट करते हैं, चलो सेट हो गया है। अब double tap करते हैं, एक दो, screenshot आ गया। अब तीन बार टैप करेंगे कैमरा लॉन्च करने के लिए, एक दो तीन। देख सकते हैं कि यहाँ पे कैमरा लॉन्च हो गया है। तो ये बहुत ज़्यादा फास्ट और बहुत अच्छा काम कर रहा है। और इसी के अकॉर्डिंग अगर मैं आईफोन की बात करूँ, मेरे पास है आईफोन, तो इसको मैं अगर double tap करती हूँ ना, तो ये थोड़ा सा टाइम टेकिंग है, ये थोड़ा सा टाइम लेता है। बाकी ये अच्छा काम कर रहा है। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।